नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम देखने वाले High tide और Low tide क्या होता है, ठीक है। Low tide मतलब जब वाटर लेवल अपने नॉर्मल रेंज पे होता है, ठीक, अपने लेवल के नॉर्मल लेवल पे होता है, ठीक है। और High tide जब वो नॉर्मल लेवल से उठकर ऊपर आ जाता है। यहाँ पे इन दोनों इमेज में आप कंपैरिजन में देख पा रहे होंगे कि ये सेम माउंटेन है और इस माउंटेन में वाटर लेवल है जो यहाँ पे येलोइश रीजन पे है और यहाँ पे वो येलो रीजन को पूरा कवर कर लिया, मतलब कुछ लेवल तक हाई हो गया है, तो वो High tide बोलते हैं इसको। तो यहाँ पे देख सकते हो high low tide, high tide, ठीक है, High tide, Low tide. ये जस्ट ध्यान में आने के लिए कि जब High tide होता है तो वाटर लेवल राइज हो जा रहा है और Low tide है तो वाटर लेवल कम हो जाता है, ठीक है। अब देखते हैं टाइड्स क्या होता है। Tides are rise and fall of the sea levels caused by combined effect of the gravitational force exerted by moon, sun and rotation of the earth. मतलब टाइड्स क्या होते हैं, जो भी वाटर, सी का जो वाटर है उसमें जो भी राइज होता है या फॉल होता है, वो जो भी होता है उसको हम लोग टाइड्स बोलते हैं। और वो होता क्यों है, कंबाइंड इफेक्ट के होता है, ठीक है। वो कंबाइंड इफेक्ट किस किस चीज़ का होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स का। अब वो ग्रेविटेशनल फोर्स कौन एग्जर्ट कर रहा है, मून और सन, ठीक है। और अर्थ खुद रोटेट कर रहा है तो उस रोटेशन का मतलब मून का ग्रेविटेशनल फोर्स, सन का ग्रेविटेशनल फोर्स और अर्थ का रोटेशन, ये सभी चीज़ों को कंबाइन करने के बाद, मतलब इन सब तीनों चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन इफेक्ट होता है उसके वजह से टाइड्स बनते हैं, ठीक है। मतलब वाटर लेवल राइज होता है या तो फॉल होता है। यहाँ पे देख सकते हो तुम लोग इमेज में, ये नॉर्मल लेवल है, ये जो नीचे है सबसे डार्क, थोड़ा सा डार्क कलर में ब्लू में, वो नॉर्मल रेंज है, नॉर्मल लेवल है वाटर का, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Low tide. फिर वाटर अगर अपने नॉर्मल लेवल से राइज होके यहाँ तक आ जाए, ठीक है, कुछ ऊपर तक, तो उसको क्या बोलते हैं, High tide. तो जो नॉर्मल लेवल से जितना मैक्सिमम High tide तक पहुँचा, लो लेवल से नॉर्मल लेवल से मैक्सिमम तक, उसको क्या बोलते हैं, उस रेंज को क्या बोलते हैं, टाइडल रेंज। टाइडल रेंज का मतलब क्या, उतने रेंज तक वाटर लेवल राइज होते रहता है, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। वहाँ तक जाएगा, यहाँ तक भी हो सकता है, यहाँ तक भी, तो टाइडल रेंज के अंदर ही वो लाई करता है। यहाँ पे हो गया, यहाँ पे, यहाँ पे, तो जब मैक्सिमम लेवल पहुँच जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, High tide. तो इसका नॉर्मली अगर ओशन के अंदर हम लोग जाएँ, ओशन के अंदर टाइडल रेंज का लेवल कितना होता है? 0.6 मीटर। कितना होता है? 0.6 मीटर। मतलब जब भी कोई भी शिप ट्रेवल कर रहा है ओशन के अंदर तो जब वहाँ पे High tide होगा तो उसका जो भी वाटर में जो भी राइज होगा वो कितना होगा? 0.6 मीटर। हो सकता है ओशन के अंदर ये पता ना चले, पर एक्चुअली में वहाँ पे भी राइज होता है बाय 0.6 मीटर तक मैक्सिमम। और कोस्टल रीजन पे मतलब बीच वगैरह हो गया वहाँ पे, ठीक है, बीचेस पे या जो भी कोस्ट लाइन के पास आते हैं वो सब, वहाँ पे ज़ीरो से लेके सिक्सटीन मीटर तक ये टाइडल रेंज होता है। सिक्सटीन मीटर बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो High tide में सिक्सटीन मीटर तक जा सकता है कोस्टल रीजन पे, तो ये रेंज याद रखना। अब आगे चलते हैं, यहाँ पे हम देखेंगे कि मून के वजह से किस तरह से High tide और Low tide आता है। हालांकि High tide Low tide जो भी होता है वो तीन चीज़ों की वजह से होता है, मून, सन और रोटेशन ऑफ अर्थ की वजह से। पर हम यहाँ पे मून के बारे में देखने वाले हैं। तो यहाँ पे मून है, यहाँ पे अर्थ है, और इन दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, दैट इज़ ग्रेविटेशनल फोर्स। अब ये जो ब्लू रीजन में देख रहे हो तुम लोग, ये क्या है? वाटर है। और तुम लोग को पता ही होगा कि मैक्सिमम पोर्शन अर्थ पे क्या है, वाटर है। Almost seventy one percent of earth is water, तो बहुत ज़्यादा वाटर है, ठीक है। तो ये जो वाटर है जो मून के डायरेक्ट नीचे आता है, ठीक है, सामने सामने आता है, उसको मून अट्रैक्ट करता है ये वाटर, ठीक है। तो होता क्या है, कुछ इस तरह से वाटर ने मतलब मून ने वाटर को अट्रैक्ट कर लिया अपनी तरफ, ठीक है। तो मून के ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से वाटर उसके तरफ आता है, पर ऐसा तो होता नहीं है कि मून सिर्फ वाटर को अट्रैक्ट करे, ठीक है। मैंने Lecture 1 में जो हम लोगों ने कवर किया है, ठीक है, जिसके लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें क्या मैंने बोला है कि Gravitation मतलब जो फोर्स होता है, फोर्स ऑफ Gravitation, वो यूनिवर्स के हर ऑब्जेक्ट के बीच में होता है। तो मून और वाटर के बीच में भी है, मून और अर्थ के बीच में है। तो ऐसा तो होगा नहीं कि मून सिर्फ वाटर को अट्रैक्ट करेगा, वो अर्थ को भी अट्रैक्ट करेगा। तो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। पहले मून ने क्या किया, वाटर को अट्रैक्ट किया और वो अर्थ को भी अट्रैक्ट करता है, तो अर्थ थोड़ा सा मून की तरफ आ जाता है। अब ये चेंज हम लोग को भले ना दिखाई दे पर होता है, वो मून की तरफ थोड़ा सा आगे आ जाता है। तो इससे क्या होता है, यहाँ पर देख सकते हो तुम लोग वाटर लेवल राइज हो गया है, और जब अर्थ यहाँ पे आ गया तो यहाँ पे वाटर का लेवल राइज हो गया है। तो जहाँ पे भी वाटर का लेवल राइज हो जाता है वहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं, High tide आया। तो यहाँ पे जो भी वाटर मून के डायरेक्ट नीचे है वहाँ पे, और जस्ट उसके सामने मतलब अर्थ के पीछे यहाँ पर High tide बना। फिर अब यहाँ पे वाटर लेवल राइज हो गया तो यहाँ पे वाटर कम हो गया, तो उस रीजन को क्या बोलते हैं, Low tide. जहाँ पे वाटर लेवल कम हो गया उसको क्या बोलेंगे, Low tide.
अब डिफरेंट पोजीशंस पे देख लेते हैं। सपोज़ यहाँ पे अर्थ है और मून इस इस लोकेशन पे है, तो High tide कहाँ पे बनेगा? यहाँ पर, उसके सामने वाली लाइन में, ठीक है। मून है तो उसी लाइन में High tide बनेगा, याद रखना। और उसके जस्ट लेटरल साइड में, मतलब बाजू के साइड में क्या बनेगा? Low tide. सिमिलरली जब मून यहाँ पर है तो इस लाइन में यहाँ पर High tide, यहाँ पर High tide, दो जगह पे यहाँ पर और यहाँ पर High tide बना, और लेटरल साइड में यहाँ पर और यहाँ पर क्या बना? Low tide बना। फिर जब यहाँ पे आ गया मून तो यहाँ पर High tide, यहाँ पर High tide, इधर Low tide. सिमिलरली ऐसा होगा। ये मैंने चार पोजीशन दिखाया है, एक्चुअली में ऐसा होता नहीं, कई पोजीशंस पे मून, ठीक है, हर 24 घंटे में मून यहाँ पे अर्थ के साथ ही है, रिवॉल्व कर रहा है अर्थ के अराउंड में, तो डिफरेंट पोजीशन पे होता है। मैंने सिर्फ चार पोजीशन दिखाया है और यहाँ पे अर्थ भी रोटेट कर ही रहा है अपने एक्सिस पे, तो डिफरेंट पोजीशंस पे होता है। तो एक बार रिकैप कर लेते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, the level of sea water at any given location along the sea shore increases and decreases twice a day regular at regular intervals. मतलब हर रोज़ दो बार हम, ठीक है, वाटर लेवल सी शोर पे इंक्रीज या तो डिक्रीज होते रहता है। High and low tides occur at different times at different places. Different time and different places पे high tide and low tide होते रहता है। अब डिफरेंट टाइम डिफरेंट प्लेस पे क्यों होता है, मैंने पहले ही बताया, वो मैंने चार पोजीशन दिखाया, क्योंकि मून रिवॉल्व कर रहा है और अर्थ खुद भी अपने एक्सिस पे स्पिन हो रहा है, रोटेट हो रहा है, तो उसी वजह से अर्थ के स्पिनिंग के वजह से, फिर मून के रिवॉल्यूशन के वजह से डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट प्लेसेस पे हम लोग को High tide और Low tide देखने को मिलता है। Water directly under the moon gets pulled toward the moon and level of water there goes up causing high tide at that place. मतलब जो भी वाटर लेवल मून के डायरेक्ट नीचे आता है वहाँ पे क्या बनता है, High tide बनता है, क्योंकि मून उसको अट्रैक्ट करता है, ठीक है। मून की तरफ वो पुल हो जाता है तो यहाँ पे वाटर लेवल राइज होता है। उसी तरह से अर्थ भी थोड़ा सा इसकी तरफ अट्रैक्ट होता है तो यहाँ पे भी High tide बनता है। फिर at two places on earth at 90 degree, मतलब यहाँ पे High tide बना, वहाँ से 90 डिग्री गए यहाँ पर और इधर ही से 90 डिग्री पे आए यहाँ पर, ठीक है। At two places on the earth at 90 degree from the place of high tide the level of water is minimum and low tide occur there. मतलब जहाँ पे High tide बना उसके 90 डिग्री पे दो जगह पे यहाँ पर और फिर इसके 90 डिग्री पे यहाँ पर दो जगह पर, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ पर वाटर का लेवल क्या हो जाता है, यहाँ पर मिनिमम। तो उस जगह पे जहाँ पे वाटर का लेवल मिनिमम होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Low tide, ठीक है। तो इन शॉर्ट बोले तो जो मून के नीचे आता है वाटर वहाँ पे High tide बनता है, उसके 90 डिग्री पे दो जगह पर, यहाँ पर और यहाँ पर वाटर का लेवल मिनिमम होता है, वहाँ पे क्या बनता है, Low tide.
सो इस वीडियो में बस इतना ही, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो और शेयर करो, ठीक है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ सके। और इसके पहले Gravitation के ऊपर हम लोगों ने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है, जिसके लिंक्स मैं आप लोगों को इस वीडियो में दे दूँगा, तो उसको जाके ज़रूर देख लेना। Thank you very much.